चलिए आते हैं उसके बाद में नेक्स्ट आर्टिकल पर। आज की द हिंदू न्यूज़पेपर में एक सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक, एक ऐसा टॉपिक जिसकी चर्चाएँ हर जगह हुई है और यहाँ पर हम थोड़ा स्पेशल तरीके से कवर करेंगे, क्योंकि ये वीडियो के अंदर आपको मैं एक ओवरऑल 360 डिग्री में सारा कंटेंट देने की कोशिश कर रहा हूँ कि आप एग्जाम में बैठो जहाँ पे करंट अफेयर पूछा जा रहा है तो आप रेडी रहो कि भाई हाँ ये चीज़ मैंने पढ़ रखी है। अब दोस्तों द हिंदू में एक्सप्लेनर सेक्शन में पब्लिश हुआ था एक जो पर्सनैलिटी है उनके बारे में, जिनका नाम है Fali S Nariman. तो ये व्यक्ति लगातार चर्चाओं में बने हुए थे पिछले कुछ दिनों से। रिसेंटली यहाँ पर इनकी डेथ हुई है उसकी वजह से। इनका जन्म होता है 10 जनवरी 1929 में, अभी मृत्यु हुई है 21 फरवरी 2024 को, ठीक है, और आज हमारी 24 फरवरी यानी आज से तीन दिन पहले। तो इस वजह से यहाँ पर ये जो पर्सनैलिटी है वो लगातार न्यूज़ में बनी हुई है। लॉ के मामले में हमारे देश के अंदर जो इंपॉर्टेंट जजमेंट्स आए हैं, केसेस आए हैं, उनमें यहाँ पर इन पर्सनैलिटी का एक महत्वपूर्ण रोल रहा है दोस्तों। तो कौन थे यहाँ पर Nariman, इनके बारे में बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर डिस्कस करने के लिए है। तो यहाँ मैंने जैसा आपको बताया, एक जूरिस्ट, एक सीनियर एडवोकेट थे यहाँ पर Fali S Nariman, जिनकी अभी रिसेंटली डेथ हुई है। डेथ होते समय पर इनकी एज थी लगभग 95 के आसपास। इनका जो पूरा करियर है दोस्तों, इसमें यहाँ पर इन्होंने लगभग 75 साल सीधा लॉ यानी कि कानून के अंदर सर्व किया। एज अ लॉयर इन्होंने सर्व किया, एज अ सीनियर एडवोकेट बने ये सुप्रीम कोर्ट के, तब यहाँ पर इन्होंने सर, पूरी तरह से सर्व किया। मतलब अपनी पूरी ज़िंदगी में जो यहाँ पर जितना भी इनका करियर रहा इतना सत्तर पिछहत्तर साल का, उसमें से लगभग पचास साल तो ये सुप्रीम कोर्ट के एडवोकेट बनकर सर्व करते रहे। तो इस वजह से ये पर्सनैलिटी काफ़ी इंपॉर्टेंट हमारे लिए होने वाली है। क्यों? क्योंकि इनसे संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट केसेस हमारे इतिहास में रहे, लेकिन उन केसेस पर आएँगे उससे पहले यहाँ पर इनके बारे में कुछ बेसिक चीज़ें और जान लेते हैं। वन डे एग्जामिनेशन के साथ साथ यूपीएससी में, प्रीलिम्स में या कई सारे एग्जामिनेशंस में डायरेक्टली यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है। तो दोस्तों यहाँ पर ये जो पर्सनैलिटी है, इन्होंने अपना जो एक लीगल करियर यानी कि लॉ के अंदर जो अपना करियर शुरू किया था, ये 1950 में किया था, जब इन्होंने बॉम्बे हाई कोर्ट के अंदर as a advocate basically enrol किया। फिर उसके बाद में धीरे धीरे यहाँ पर इनका जो स्टेचर है वो ग्रो करने लगा और बाद में दोस्तों यहाँ पर एक इनको एक सीनियर एडवोकेट का पद दिया गया 1961 के अंदर। फिर बाद में यहाँ पर ये न्यू दिल्ली पहुँच गए, वहाँ पे सुप्रीम कोर्ट के अंदर इन्होंने प्रैक्टिस करना स्टार्ट किया 1972 के अंदर। और इसी 1972 के अंदर जो Nariman थे, ये एक additional solicitor general of India बन गए। इस तरीके से यहाँ पर यानी कि गवर्नमेंट की साइड से कुछ जो केसेस है उसको रिप्रेजेंट करने लगे। फिर बाद में जब इमरजेंसी लगी देश में 26 जून 1975 में, उसके बाद जो है इन्होंने रिजाइन कर दिया। साथ ही साथ में यहाँ पर ये वो पर्सनैलिटी हैं जिनको पद्म भूषण अवार्ड से सम्मानित किया जा चुका है 1991 में और पद्म विभूषण से भी सम्मानित किया जा चुका है 2007 में।
तो Nariman वो व्यक्ति यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे जिन्होंने कई सारी जो किताबें हैं वो लिखी हुई हैं। जैसे यहाँ पर एक किताब का फोटो आपको दिख रहा होगा, बिफोर मेमोरी फेड्स, ठीक है, ये इनकी किताब है, एक ऑटोबायोग्राफी है इनकी। उसके अलावा the state of the nation, India's legal system, can it be saved, उसके अलावा यहाँ पे God save the honourable supreme court. इस तरीके से दोस्तों यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट जो बुक्स हैं या इंपॉर्टेंट वर्क्स हैं इनके थ्रू करे गए हैं। प्लस इनके बेटे जस्टिस रोहिंटन एफ Nariman, ठीक है, ये भी यहाँ पर अभी सुप्रीम कोर्ट के जज की तरह सर्व कर चुके हैं, ठीक है। इनके बारे में ये बातें क्लियर हो गई दोस्तों। अब ये तो बेसिक कुछ पर्सनल डिटेल्स थी, अब आता है मेन मुद्दा, क्योंकि यहाँ पे इन्होंने एक बहुत बड़ा लंबा समय लॉ के अंदर में सर्व किया, तो इनसे संबंधित कई सारे इंपॉर्टेंट जजमेंट्स, बहुत सारे केसेस यहाँ पर देखने को मिलेंगे। तो Nariman से संबंधित जो लैंडमार्क केसेस है उसमें से सबसे पहला केस है दोस्तों 1967 का IC Golaknath versus state of Punjab, very very important. कई बार हम इस केस को डिस्कस करते हैं पॉलिटी के अंदर में, ठीक है। तो इस केस के दौरान भी दोस्तों Nariman जो है यहाँ पर इस केस की सुनवाई इन्होंने की थी। इस केस में एट the last क्या निकलता है, सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर अपना ऑर्डर सुनाया था जहाँ पे बोला था जो पार्लियामेंट है can not curtail fundamental rights, क्योंकि आपको पता है हमारे संविधान के अंदर आर्टिकल 12 से लेकर 35 तक हमारे पास में हमारे मौलिक अधिकार हैं, फंडामेंटल राइट्स हैं। तो फंडामेंटल राइट्स का वॉयलेशन नहीं किया जा सकता, क्योंकि दोस्तों इस पर्टिकुलर केस को लेकर क्या हुआ था, बेसिकली एक पेटिशनर थे जिन्होंने सेवनटीन्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के अंदर में एक तरीके से इसको चैलेंज किया, और चैलेंज करने के बाद में यहाँ पर आप कह सकते हो क्या होता है, जो Nariman थे वो पेटिशनर के साथ में ही खड़े थे, पेटिशनर के बिहाफ में इस मैटर को देख रहे थे। फिर केस आया, 11 जज की बेंच बैठी और उस बेंच ने यहाँ पर फाइनली डिसाइड किया कि भाई आर्टिकल 13 क्लॉज 2 सही है और इसके तहत जो पार्लियामेंट है वो किसी व्यक्ति का जो फंडामेंटल राइट है उसको नहीं छीन सकती, फंडामेंटल राइट आपके सुरक्षित रहेंगे। तो इस केस के अंदर में यहाँ पर क्या था, एक कह सकते हो इंपॉर्टेंट रोल था Nariman जी का। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पे कई सारे और केसेस हैं। फॉर एग्जाम्पल आपने कॉलेजियम सिस्टम वाला पूरा मुद्दा देखा होगा। अब कॉलेजियम सिस्टम क्या है, जैसे आज अगर सुप्रीम कोर्ट के अंदर में किसी जज को अपॉइंट करना है तो उसके लिए हमारा कॉलेजियम सिस्टम काम करता है। वैसे कॉलेजियम सिस्टम में हमारे चार सीनियर मोस्ट जजेस होते हैं सुप्रीम कोर्ट के और एक होते हैं चीफ जस्टिस ऑफ India यानी सीजेआई। तो टोटल ये पाँच मेंबर्स होते हैं और यही पाँच मेंबर्स क्या करते हैं दोस्तों, बाकी सारे जजेस को अपॉइंट करने का काम करते हैं। तो इस कॉलेजियम सिस्टम का एक महत्वपूर्ण रोल यहाँ पर देखने को मिलता है। लेकिन मैं आपको बताऊँ कि आज अगर कॉलेजियम सिस्टम में ये पाँच मेंबर हैं तो एक समय पर ये पाँच मेंबर नहीं हुआ करते थे। इस सिस्टम का इवोल्यूशन धीरे-धीरे होता है दोस्तों। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो 1981 में सबसे पहला फर्स्ट जज केस होता है, और 1991 में मतलब कि स्टार्ट 1981 की बात कर रहे हैं, बिल्कुल स्टार्टिंग में अगर आप देखोगे तो बिल्कुल स्टार्टिंग के दौरान पर केवल और केवल जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है उनके हाथ में सारे मैटर्स हुआ करते थे। चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ही यहाँ पर बाकी सारे जजेस का जो अपॉइंटमेंट है वो किया करते थे। लेकिन बाद में दोस्तों इसमें कुछ और जजेस ऐड करे गए, जैसे सेकंड जज केस आया 1993 का, उस केस में यहाँ पर Nariman जी का एक इंपॉर्टेंट रोल आपको देखने को मिलेगा और यहाँ पर पहले जज केस को ओवर रूल करते हुए कॉलेजियम सिस्टम के अंदर में स्ट्रेंथ बढ़ा दी गई। स्ट्रेंथ बढ़ा के बोला गया भैया चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया तो ठीक है, इसमें दो जजेस और होंगे, यानी टोटल तीन लोग होंगे जो कि मिलकर क्या करेंगे, हमारे जजेस का अपॉइंटमेंट करेंगे। ठीक है, तो ये सेकेंड जज केस था। अब इसमें भी इनका रोल था। अब सेकंड जज केस के बाद में दोस्तों यहाँ पर एक थर्ड जज केस आया, क्योंकि मैंने अभी आपको बताया कि सी, कॉलेजियम सिस्टम में टोटल पांच मेंबर्स होते हैं, चार जजेस और एक सीजीआई। ये सब मिलकर सुप्रीम कोर्ट के जजेस के अपॉइंटमेंट को डिसाइड करते हैं। लेकिन इसमें से अभी तक सेकंड जज केस जो हुआ था उसमें तक अभी तक केवल सी, कॉलेजियम सिस्टम में तीन लोग हैं, तीन मेंबर हैं, है ना। अब क्या होता है, तीन मेंबर से बात नहीं बनी, तो जो थर्ड जज केस था 1998 के अंदर में, यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने अगेन फिर से कॉलेजियम को एक्सपैंड किया और एक्सपैंड करते हुए यहाँ पर दो जजेस ऐड और ऐड हो गए, यानी कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया तो थे ही पहले से, दो सीनियर मोस्ट जजेस थे, अब दो और बढ़ा दिए गए, तो टोटल यहाँ पर चार जज हो गए सुप्रीम कोर्ट के और एक सीजीआई हो गए। तो ये पांचों लोग मिलकर डिसाइड करते हैं कि भाई सुप्रीम कोर्ट में और बाकी किन जजेस का अपॉइंटमेंट होना है। ठीक है, तो थर्ड जज केस के अंदर भी यहाँ पर जो Nariman थे इनका एक इंपॉर्टेंट रोल हमको देखने को मिला था। ये केसेस दोस्तों मैंने आपको बता दिए हैं। ठीक है, ये बात क्लियर हो गई। अब इन केसेस को साइड में करें तो एक और बहुत important case, very very important, NJAC, that is National Judicial Appointments Commission. ये क्या था? अब दोस्तों पता है, यहाँ पे मैंने आपको कॉलेजियम सिस्टम के बारे में पढ़ाया, और कॉलेजियम सिस्टम जब काम कर रहा है तो यहीं पर कई सारे लोगों के थ्रू कॉलेजियम सिस्टम की आलोचना की गई, क्योंकि आपको पता है भैया सुप्रीम कोर्ट के अंदर अगर कोई नया जज बनना है तो उस जज को बनाने के लिए यही कॉलेजियम सिस्टम सबसे मेन काम करेगा, जिसमें हमारे सुप्रीम कोर्ट के ही सीजेआई हैं, प्लस यहाँ पे पांच सॉरी चार हमारे सुप्रीम कोर्ट के ही जज हैं। अब एक तरफ लोगों ने प्रश्न उठाए इसी सिस्टम के ऊपर कि भाई ये तो पांच लोग खुद ही सुप्रीम कोर्ट से बिलोंग कर रहे हैं और ये आपस में मिलकर डिसाइड करेंगे जजेस का अपॉइंटमेंट, तो अगर आपस में डिसाइड करेंगे तो यहाँ पे फेवरेटिज्म, नेपोटिज्म जैसी चीज़ों को अपनाया जाएगा, यानी कि अपने ही जो यहाँ पर करीबी लोग हैं जिनको ये आगे बढ़ाना चाहेंगे वही केवल जज बन पाएगा, बाकी अगर कोई टैलेंटेड व्यक्ति होगा तो वो जज नहीं बन पाएगा, क्योंकि यही पांच लोग मिलकर डिसाइड करेंगे। ये क्रिटिसिज्म किया गया कॉलेजियम सिस्टम का, और क्रिटिसिज्म करने के बाद में दोस्तों कॉलेजियम सिस्टम को ख़त्म कर कर एनजेएसी बनाने की मांग उठने लगी। क्या बनाने की मांग उठी? NJAC, that is National Judicial Appointment Commission. अब एनजेएसी बना भी दिया गया। 2014 में पूरा एक कानून आया नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन का कि भाई इसमें केवल जजेस नहीं होंगे, कुछ और अदर मेंबर्स भी होंगे जो सब मिलकर डिसाइड करेंगे कि हाँ भाई सुप्रीम कोर्ट का जज कैसे अपॉइंट होगा।
अब दोस्तों यहाँ पर होता यह है कि ये तो बड़ा बवाल हुआ कि भाई कॉलेजियम सिस्टम को ख़त्म करके एनजेसी बनाई जाए, मांग उठने लगी। लेकिन ये केस भी सीधा सुप्रीम कोर्ट के पास में आया और सुप्रीम कोर्ट में इस केस को Nariman ही रिप्रेजेंट कर रहे थे। इन्होंने सीधा सीधा एनजेसी के मामले को ख़त्म कर दिया, बोला कि भैया एनजेसी जैसी कोई चीज़ नहीं बनेगी, क्योंकि अगर ये एनजेसी बना तो इससे जो हमारा एक मेन चीज़ है, जो judiciary है, judiciary जो इंडिपेंडेंट है, वो कहीं ना कहीं इंडिपेंडेंट नहीं रह पाएगी। क्योंकि आपको पता है ना हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में अगर आप देखोगे बेसिकली तो इंडिया के अंदर में जो हमारे लेजिस्लेटिव है, एग्जीक्यूटिव है, judiciary है, तीनों अलग अलग हैं, तीनों की सेपरेट पावर्स हैं, तीनों इंडिपेंडेंट आपको देखने को मिलेगा। और judiciary का इंडिपेंडेंट होना ज़रूरी है किसी डेमोक्रेटिक कंट्री के लिए भी। और अभी एनजेसी अगर बनता तो इसमें यहाँ पे कुछ गवर्नमेंट के मेंबर्स भी आ रहे हैं, छः पर्सन्स यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे, तो वो सब मिलकर यहाँ पे डिसाइड करेंगे अपॉइंटमेंट कैसा होने वाला है। तो उसी चीज़ को ये जो पूरा का पूरा मैटर है सुप्रीम कोर्ट में जब गया तो जो Nariman थे इन्होंने यहाँ पर एनजेसी को ख़त्म करने की बात की कि भैया एनजेसी जैसी कोई चीज़ नहीं बनेगी क्योंकि ये judiciary की इंडिपेंडेंस को नुकसान पहुँचाएगा। तो ये केस भी इन्होंने देखा हुआ था। मैं आपको बस खाली दिखा रहा हूँ मोटा मोटा कि यहाँ कौन कौन से बड़े बड़े केसेस, जो मेजोरिटी ऑफ केसेस है वो यहाँ पर इन्होंने हैंडल किए या वहाँ पर इनका रिप्रेजेंटेशन था। और इन्हीं केस में कुछ और एक और इंपॉर्टेंट केस यहाँ पर इनके पास में आया था, वो था भोपाल गैस ट्रेजेडी का। भोपाल के अंदर गैस के जो आपने पता होगा एक दुर्घटना हुई थी, है ना, वो केस था basically Union Carbide Corporation versus Union of India. तो इसमें जो एक सीनियर एडवोकेट थे Nariman जी, ये इस केस में अपीयर होते हैं और यूनियन कार्बाइड कंपनी को रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं। और साथ ही साथ में दोस्तों यहाँ पर इस कंपनी के तहत कह सकते हो कि 426 426 मिलियन डॉलर का एक कंपनसेशन देने की बात करते हैं कि भाई जो ये गैस ट्रेजेडी हुई थी इसमें जितने भी लोगों की जान गई थी, क्योंकि ये ट्रेजेडी दोस्तों बहुत ही ज़्यादा खतरनाक थी। ये बात थी 2 से 3 दिसंबर की उन्नीस सौ चौरासी की रात में, जब इस फैक्ट्री से ये सारी गैस लीक हो जाती है। कौन सी gas? Methyl isocyanide gas leak हो जाती है, जिसकी वजह से बहुत बड़ा डिज़ास्टर हुआ। बहुत बड़ा डिज़ास्टर, आप ये समझो कि लगभग 8000 लोगों की जान तो दो सप्ताह में चली गई थी। 8000 नंबर बहुत बड़ा होता है। और फिर उसके बाद धीरे धीरे करके 8000 लोगों की जान चली गई। आज भी कई सारे लोग हैं जो इम्पैक्टेड हैं यहाँ पर उस गैस ट्रेजेडी की वजह से। तो इस पर्टिकुलर केस के अंदर में यहाँ पर इस कंपनी से जो एक कह सकते हो कि बहुत बड़ा जो कंपोजिशन है वो दिलवाया गया, ताकि जो लोग हैं जो पीड़ित थे, जिनके फैमिली में कई सारे लोगों की जान गई, उन सबको यहाँ पर ये मुआवजा दिया जा सके। और 1989 में यूनियन कार्बाइड कंपनी एक सेटलमेंट डील पर पहुंच गई कि हाँ बिल्कुल हम यहाँ पर 470 मिलियन डॉलर आपको एज अ कंपनसेशन यानी मुआवजा देंगे, आप यहाँ पे जो भी पीड़ित हैं उनको डिस्ट्रीब्यूट कर देना। तो ये केस भी दोस्तों यहाँ पर Nariman जी ने देखा हुआ था। ये केस हो गया। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पर एक और केस है T M A Pai Foundation versus State of Kerala का। यहाँ पर इन्होंने एक और बेसिकली जो बेसिक माइनॉरिटी राइट्स होते हैं, माइनॉरिटी राइट्स के सपोर्ट में यहाँ पर ये केस दोस्तों देखा गया था और कोर्ट ने यहाँ पर माइनॉरिटी माइनॉरिटी राइट्स को सपोर्ट भी किया था, ठीक है, इस पर्टिकुलर केस के अंदर में। जितने भी यहाँ पे हमारी माइनॉरिटीज़ हैं, अल्पसंख्यक आपको देखने को मिलेंगे, उनकी हक जो है बेसिकली उसको लेकर ये पर्टिकुलर केस था, ठीक है, कि उनके लिए एक प्रॉपर एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन वगैरह यहाँ पर होना चाहिए कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल थर्टी क्लॉज वन के तहत। और जो गवर्नमेंट है वो यहाँ पे माइनॉरिटी जो कैरेक्टर होता है किसी इंस्टीट्यूशन का वो डिस्ट्रॉय नहीं कर सकती। ये बेसिकली यहाँ पर इस कोर्ट के जजमेंट से निकल कर आया था पूरा मैटर, ठीक है। तो यहाँ पर भी इनका रिप्रेजेंटेशन था। फिर उसके बाद में दोस्तों एक और केस हुआ था, जैसे Nabam Rebia and Bamang Felix versus deputy speaker 2016 का केस था। यहाँ पे बोला गया कि जो गवर्नर हैं, स्टेट के जो गवर्नर होते हैं वो अपने हिसाब से काम नहीं करेंगे। गवर्नर बेसिकली जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होते हैं, चीफ मिनिस्टर जो होते हैं, है ना, तो उन काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की एड एंड एडवाइस पर काम करेंगे। तो आप पढ़ते ही हो पॉलिटी के अंदर भैया काउंसिल ऑफ मिनिस्टर का एक इंपॉर्टेंट रोल है, उसी के एड और एडवाइस पर यहाँ पे गवर्नर काम करेंगे। तो गवर्नर खुद से यहाँ पर अपनी पावर्स यूज़ नहीं कर सकते, उसको लेकर ये पर्टिकुलर केस था, इस केस को यहाँ पर सुनवाई की गई। फिर कावेरी वाटर डिस्प्यूट का एक केस यहाँ पर इन्होंने देखा, ये भी एक बहुत महत्वपूर्ण केस है, आज तक न्यूज़ में रहता है ये। तो कर्नाटका वर्सेस तमिलनाडु का ये केस था, स्पेशली यहाँ पे जो कावेरी नदी है इसके पानी के बंटवारे को लेकर ये पूरा मुद्दा था। तो 2018 में यहाँ पर जो Nariman थे वो कर्नाटक को कर्नाटका को रिप्रेजेंट कर रहे थे, ठीक है। कर्नाटका को रिप्रेजेंट करते करते यहाँ पे कर्नाटका को काफ़ी ज़्यादा पानी भी दिलाया, क्योंकि एक ज़माने में जब यहाँ पर ये पर्टिकुलर केस की सुनवाई की गई थी तो कर्नाटका से ज़्यादा पानी दिलवाया जा रहा था तमिलनाडु को, 192 टीएमसी के आसपास, यानी कि 1000 मिलियन क्यूबिक फीट के आसपास। अब यही यहाँ पर केस के अंदर में Nariman ने क्या करवाया, जो एक कर्नाटका से पानी इतना सारा जा रहा था तमिलनाडु के अंदर में, ये पानी को कम करवाया कि भाई इतना नहीं, थोड़ा सा कम देंगे, है ना। तो थोड़ा पानी यहाँ पे कर्नाटका को मिल गया अपने हिसाब से यूज़ करने के लिए। तो बेसिकली इस पर्टिकुलर केस में यहाँ पर कर्नाटका को इन्होंने रिप्रेजेंट किया था। तो ये बड़े-बड़े केसेस मैंने आपको यहाँ पर समझा दिए हैं।